दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 10 दिया है, x power x cos x plus x square plus 1 upon x square minus 1। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो इस सबसे पहले हम मान लेते हैं y बराबर इसको, तो माना y बराबर x की power x cos x plus x square plus 1 upon में x square minus 1। अब देखिए, अब हम जानते हैं कि इन दोनों को दो भागों में बांट लेते हैं, मान लेते हैं u बराबर और v बराबर। तो u बराबर पहले को मान लेंगे x की पावर x cos x और कॉमा v बराबर इसको मान लेंगे x square plus 1 अपान में x square minus 1। अब देखिए बारी बारी से इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो पहले इसको हम सॉल्व कर लेते हैं u बराबर, तो यहाँ पर लिख लेते हैं u बराबर x की पावर x cos x। अब देखिए, अब इन दोनों में हम जानते हैं कि दोनों पक्षों में हम पहले log लेते हैं। ये log क्यों लेंगे, क्योंकि ये x के घात में दिया है, यहाँ कुछ भी होता यदि घात में कुछ भी दिया होता तो हम log लेते हैं। तो देखिए लिख लेते हैं हम कि दोनों पक्षों में log लेने पर, दोनों पक्षों में log लेने पर तो ये हो जाएगा log u बराबर में log x की पावर x cos x। अब देखिए इतना हो गया। अब दिया क्या है, log x की पावर x cos x, तो मतलब x की घात में यहाँ पर इतना दिया है। तो देखिए इसके लिए हम फॉर्मूला होता है ये log m की पावर n बराबर में n log m, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो इसी फॉर्मूले पे हम इसको रख देते हैं। तो देखिए ये हो जाएगा, पहले ये हो जाएगा log u बराबर में, अब इसको ये जो घात में है इसको हम पहले लिख के उसके बाद से इसको लिख देंगे फॉर्मूले के हिसाब से। तो ये हो जाएगा x cos x into ये हो जाएगा log x। तो इन दोनों के बीच में गुणे का संबंध है। तो देखिए इसके लिए इस फॉर्मूले का हम यूज करते हैं। ये फॉर्मूला होता है d by d x a into b बराबर में a फिर d by D x और ये b plus में b फिर d by D x और ये a, इस फॉर्मूले का यूज करते हैं। तो हम जानते हैं कि a बराबर इसको मानेंगे, लिख लेते हैं यहाँ पर A बराबर x cos x और b बराबर log x, इसको हम मानते हैं। तो जहाँ जहाँ पर a है b है उसके स्थान पर इस मान को रख देंगे। तो चलिए यहाँ पर इससे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं x के साथ करने पर। तो ये देखिए ये हो जाएगा d by D x और log u, फिर इसको लिख लेते हैं d by d x x cos x into log x, इतना हो गया। अब देखिए अब इसका हम आगे कर लेते हैं। तो आगे हम क्या करेंगे, हम जानते हैं कि d by d x log x का जो मान होता है वो होता है 1 अपान एक्स। तो x के स्थान पर u दिया है तो हो जाएगा 1 अपान u, फिर केवल u का हो जाएगा du अपान में dx। फिर देखिए अब इसको हम इस फॉर्मूले के हिसाब से कर लेते हैं। तो देखिए ये हो जाएगा x cos x, a के स्थान पर रख दिया, फिर d by D x और फिर b बराबर हो जाएगा log x, फिर प्लस में फिर b दिया है तो log x, फिर d by D x और क्या दिया a, तो a बराबर है x cos x, इतना हो गया। अब देखिए अब इसको हम, अब देखिए अब ये हो जाएगा 1 अपान u d u अपान में dx बराबर में x cos x, इसको हमने वैसे ही लिख दिया। अब देखिए d by D x और log x का होता है गुणे में 1 अपान x, फिर प्लस ये हो जाएगा log x, और यहाँ पर देखिए ये दिया है d by D x और x cos x, मतलब x इस cos x के साथ गुणा कर रहा है। तो इस x के स्थान पर यदि a होता या कोई भी अचर संख्या होती, जैसे कोई अंक दिया होता, तब हम इसको देखिए कैसे करते हैं। यदि दिया होता a into cos x, तो इसका जब हम अवकलन करेंगे तो a को ऐसे बाहर ले लेंगे, फिर d by D x और इस cos x का हम अवकलन कर देंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए इस x दिया है, a या कोई भी अचर संख्या यहाँ पर नहीं दिया है, तो इसलिए हम इसके लिए गुणे का संबंध है तो इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। ये देखिए इस फॉर्मूले का हम यूज करेंगे। तो a के स्थान पर x को मानेंगे और b के स्थान पर cos x को मानेंगे। तो देखिए कर लेते हैं हम। तो ये हो जाएगा, ये दिया है d by d x x cos x, तो इसको हम कर लेंगे, इसको एक ब्रैकेट में कर लेते हैं क्योंकि ये log इसके साथ गुणा कर रहा है। तो पहले लिख लेंगे x, फिर इस फॉर्मूले के हिसाब से, फिर ये d by D x और cos x plus में cos x, फिर d by D x और ये हो जाएगा x, अब ब्रैकेट को बंद कर लेंगे। अब देखिए अब यहाँ से ये हो जाएगा, एक बार फिर से लिख लेते हैं, 1 अपान u du अपान में dx बराबर, फिर ये हो जाएगा इस x से ये x cut जाएगा तो ये बचा cos x plus ये log x, उसके बाद से ये ब्रैकेट में इस x को उतार लेंगे ये x। अब ये देखिए d by d x cos x का मान होता है माइनस साइन x, फिर प्लस और इस cos x को उतार लेंगे cos x, और फिर x का अवकलन होता है 1, तो 1 यहाँ पर गुणा करेगा, कोई वैल्यू नहीं। अब देखिए अब इसको हम आगे कर लेते हैं, अब इसको कर देंगे तो ये हो जाएगा 1 अपान u du अपान में dx बराबर में cos x plus, इसको हम इसमें गुणा कर देंगे। यहाँ देखिए ये x है ये और ये माइनस साइन है, तो जब गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा, पहले लिख लेते हैं log x फिर ब्रैकेट में इसके साथ माइनस में x sine x plus cos x, इतना हो गया। अब देखिए ये हो जाएगा du का हमारा फाइनली जो मान होगा वो होगा u को इधर कर देंगे तो ये u, फिर ये हो जाएगा cos x plus ये माइनस और ये प्लस, तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस log x into इस x को हम पहले कर दे रहे हैं, ये x और ये sin x plus में log x into cos x, ये हमारा आया du upon dx का मान। अब u का मान भी हम रख लेंगे, तो चलिए अब पहले v का मान निकाल लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने v बराबर अब निकाल लेना है, v का मान निकाल लेना है, तो लिख दिया हमने v बराबर x square plus 1 upon x square minus 1। तो देखिए इसके लिए ये अंश और हर के रूप में दिया है, तो इसके लिए देखिए ये फॉर्मूला होता है d by d x a upon में b बराबर में b फिर d by D x और ये a और फिर माइनस में a फिर d by D x और ये b और अपान में b का स्क्वायर। अब देखिए इस फॉर्मूले पे हम इसको रख देंगे, तो a बराबर क्या मानेंगे, ये ऊपर वाला और b बराबर ये नीचे वाला, तो ये हो जाएगा a बराबर x स्क्वायर प्लस 1 और b बराबर हो जाएगा x square minus 1। तो अब देखिए इसको आगे कैसे सॉल्व करेंगे, इस फॉर्मूले पर रख देते हैं। तो लिख लेते हैं पहले x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर तो देखिए इसका हो जाएगा v का हो जाएगा dv अपान में dx, और इस फॉर्मूले के हिसाब से b नीचे वाला है तो ये हो जाएगा पहले x² minus 1 फिर d by dx और x² plus 1 फिर प्लस x square, sorry ये रहेगा माइनस x² plus 1 फिर d by dx और ये हो जाएगा x² minus 1 और पूरे का जो बट्टा में रहेगा वो रहेगा x² minus 1 का होल स्क्वायर। देखिए अब आगे कर लेते हैं इसको तो पहले हम उतार देंगे x² minus 1, फिर इसका देखिए x² का जो अवकलन होगा वो होगा 2x और प्लस में 1 का अवकलन मतलब 0, क्योंकि ये अचर संख्या है तो यहाँ पर प्लस में 0 मतलब कोई वैल्यू नहीं। अब ये माइनस है तो यहाँ पर माइनस लगा दिए। अब देखिए इसको हम पहले ब्रैकेट में रखते हैं क्योंकि ये माइनस लगा है। अब इसमें हम गुणा किए तो ये 2x cube plus में इसके साथ गुणा किए तो ये इतना आ गया और अपान में ये x² minus 1 का स्क्वायर। अब देखिए अब इसको इस ब्रैकेट को हम पहले ओपन कर लेते हैं तो ये हो जाएगा 2x cube minus 2x और माइनस 2x cube. अब ब्रैकेट लगा है तो इसको इससे पहले माइनस लगाइए, तो जब ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो प्लस वाला माइनस है, माइनस में ये 2x और अपान में x² minus 1 का स्क्वायर। अब देखिए अब इसमें हम इससे इससे काट सकते हैं, ये और ये कट जाएगा और ये माइनस है और ये माइनस, तो हो जाएगा माइनस 4x अपान में x² minus 1। ये हमारा हो गया कितना, dv अपान में dx बराबर इतना हमारा आया। अब देखिए हमें फाइनली निकालना क्या था, हमें निकालना था y बराबर u और प्लस v। तो इसका जब अवकलन करेंगे तो हो जाएगा dy by dx बराबर du अपान में dx plus dv अपान में dx, इतना हमारा। अब देखिए इसका मान हमने निकाल लिया है और इसका भी मान निकाल लिया है, तो दोनों का मान यहाँ पर रख देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखिए dy by dx बराबर ये हो जाएगा u, फिर ब्रैकेट में cos x into log x minus में x sin x और ये log x plus cos x। उसके बाद से देखिए अब ये du का मान हमने रख दिया, अब फिर से प्लस लगा के और dv का भी मान रखेंगे, तो ये प्लस लगा के फिर ये v, यहाँ पर v नहीं रहेगा क्योंकि direct dv upon dx बराबर मान हमारा आया है, ये minus 4x upon x square minus 1। अब देखिए अब इसका u का मान रख लेंगे, dy by dx बराबर u का मान क्या है, x की पावर x cos x और ब्रैकेट में cos x into log x minus x sin x into log x और प्लस में cos x, ये हमारा du का मान रख दिया। अब देखिए ये माइनस में है ये प्लस में है, तो माइनस और प्लस माइनस 4x अपान में x square minus 1, तो ये हमारा आया आंसर। तो दोस्तों आज के वीडियो आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद।